नमस्कार दोस्तों स्वागता आप सभी का मेरे अपने यूट्यूब चैनल और वन एट डियार वी पीसल के लिए कुछ लोगों के पास इस तरीके के मैसेज आ रहे हैं सेभी के नाम से और आप वीडियो देख रहे हो तो इसका मतलब है कि यह हो सकता है आपके पास भी आया होगा यह आपने पीय सील में कभी पैसा इन्वस्ट किया होगा और अजुद्र होगी यह आपका पैसा कभ आए कि इसमीं जाने के यह वास्तम में ये मैसेज सही है या कोई अजिक रहा है हमसे और जैसा कि इसमीं लिखा है सेंड आपना सर्टिफिकेट बें जो इसमें पता है यह एडर्स लिखा है इसके ओपर और हमारा से इपिकेट भी चला जा जायर पैसे भी नहीं दो काफी मेरे जानकार थे उनके बार-बार मुझे फोन कॉल आ रहे थे तो ये सब देखते हुए मैंने सचा कि क्यों ना इसके बारे में पूरी जानकारी ली जाए और आप सभी लोगों के लिए एक वीडियो बनाया जाए तो मैंने इसकी जानकारी ली और पूरी जानकारी लेने के बाद आपके लिए वीडियो लेकर आया हूँ आपके पास अगर इस तरीके का मेसेज आया तो वो सही है या गलत है या फ्रॉड हो रहा है तो ये सब इस वीडियो मैं आपको बताओंगा तो आपको बता दूँ कि ये मेसेज जिनों ने मेरे पास किया उनको 26 मार्च को ये मेसेज मिला था और उसके बाद कई लोगों को पास और भी आ चुका है तो ये सब चीज़े जाने हम तो इसी के लिए मैंने ये वीडियो बना रहा है इसमें हम इसका फैक्ट जैक करेंगे क्या ये वास्तम में सही है तो इस चीज़ को जानने के लिए हम क्या करते हैं हम सिधे इदर उदर और कहीं भी पता करने से अच्छा है कि हम सिधा सेबी की साइट पर चलते हैं तो यहां हम गूगल खोलेंगे और गूगल के अंदर हम यहां पर टाइप करेंगे पी ए सील पाकी तो सीधी डायरेक्ट साइट है आप साइट पर खोल सकते हैं साइट नहीं पता है तो हम इस तरीके से सर्च कर सकते हैं पिए सील रिफन्ड बाई से भी तो यह लिखकर हम साथ करेंगे तो इस तरीके से हमारे पास पेज खुलके आएगा इसमें पीए सील ओम तो यह से बीए से बीए से बीए सील रिफन्ड डौट सी ओ डौट आइन तो इस तरीके के नाम से यह साइट बनी हुई है और उपर इस पेज पे लिखा आएगा इस साइट पे रिफन्ड टू इन्वेस्टर और पीए सील लिमिटेड बाई जस्टीस रिटायर्ड आर्म लोड़ा कमेटी इन दा मैटर पीए सील लिमिटेड पीए सील का जो पैसा था उसको वापिस देने लिए आर्म लोड़ा कमेटी बनाई गई थी तो यह जैसे यह पेज खुलके आएगा महरे पास तो इसमें यह न्यूज के नाम से यह लाइन चल रही है तो स्टार्टिंग से स्टार्ट होने दे इसको पढ़के बताते हैं आपको पब्लिक नोटिस विद रिगार्ड टू सब्मीशन ओफ ओरिजनल सर्टिफिकेट फॉर रिफंड इस अवलेबल इन दा पब्लिक नोटिस सेक्शन तो मतलब हमारा कुछ कुछ जो अमारी संका थी कुछ संका यहां अमारी खतम हो रही है कि जो हमारे पास मेसेज है हो कहीं न कहीं सही है तभी यहां पर यह लिखा आ रहा है बाकी इन्हों ने लिखा है public notice section के अंदर इसके बारे में दे रखा है तो हम इसका public notice section पे पहुंचते हैं यह inquiry about payment status है यहाँ पे आप अपना जो भी आपकी application number है वो डालके application number के लिए आपने उस time जब एक time दिया गया था उस time period के अंदर आपने application फिल अप करी होगी इसके लिए तो उस time application number generate हुआ था वहाँ आपको सभी original documents आपके upload मांगे गए थे certificate, pen card, आदार card और सभी documents का verification होने के बाद ही आगे की प्रक्रिया की गई है तो यहाँ से आप उसका status check कर सकते हैं पब्लिक notice पर हम click करते हैं इंदी और English दो भासा दी गई है जिस भासा में आप चाओ तो हम यहाँ पर इंदी भासा का चुनाव कर लेते हैं इंदी पर click करते हैं और यह एक PDF file है जो हमारे पास download के लिए आ गई है तो यह download हुई है इसके में लिखा है सारुजनिक सूचना 27-3-2022 27-3-2022 को इन्हों ने पब्लिक notice निकाला है सेवी ने सारुजनिक सूचना दन वापसी refund है तो मूल प्रमानपत्र प्रस्तुत किये जाने के संबंद में जो मूल प्रमानपत्र मैसेज के द्वारा मंगें उसके संबंदित संबंद में यह notice जारी किया गया है इसमें point number एक में लिखा है नयाय मूर्ती सेवा निवरत आर्म लोडा समीति पीए सेल के मामले में से संबंदित समीति ने उन पात्तर निवे सकों से पीए सेल के मूल रजिस्टर के करण प्रमानपत्र मांगने का रिणना लिया है जिसके दावे की रकम 10,001 रुपए से 15,000 रुपए तक की है और जिनके निवे सकों का सफलता पूर्वक सत्यापन हो चुका है इस उद्देश से पात्तर निवे सकों को संदेश SMS बेजा जाएगा जिसमें उनसे पीए सेल की मूल रजिस्टर करने को कहा जाएगा मतलब है कि 10,000 से 15,000 रुपए तक जिनका इन्वेस्टमेंट किया गया था यह मैसेज सिर्प उन्हीं को प्राप्त हो रहा है 15,000 से उपर जिनका अमांट है उनको य उन्हीं से यह मूल औरिजनल जो सर्टिपिकट है वो मांगा गया है 10 से 15 के बीच वालों से उसके अलावा किसी से भी नहीं मांगा गया है कि रुपया वो अभी और इंतजार करें जिसकी 15 से उपर हैं पीए सील के जिन निवेसकों को समीती के और से ऐसा संदेश प्राप्त होता है होता हो जिसमें उनसे पीए सील द्वारा जारी मूल प्रमानपत्र प्रस्तुत करने को काज है वे निवेसक रुपया आपने मूल प्रमानपत्र इस पते पर भिजवा दे हैं पोस्ट बोक्स नंबर 66 बेलापूर पोस्ट ऑफिस नवी मुंबई 400614 इस एड्रस पे बेजना है और यही एड्रस उसमें हमारे जो मैसेज था उसमें लिखा हुआ आया है मतलब वह उसमें जो एड्रस दे रखा है वह भी बिल्कुल सही लिखा हुआ है निवेसक लिफापे में केवल P.A.C.L के मूल परमाण पत्र ही भिजवाएं और लिफापे पर परमाण पत्र संख्या आवश्य लिखी जाए एक लिफापे में P.A.C.L का केवल एक मूल परमाण पत्र ही भिजवाएं इसमें पॉइंट नंबर तीन के नुसार है कि आपके पास अगर दस से पंजरा के बीच के अगर दो तीन बॉंड रखे आ हैं पी एची एल की द्वारा दिये गए उनका जो सर्टिफिकेट है वो दो तीन रखे गए हैं रखे हैं तो हर को अलग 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 लिफापे में डा सालने हैं और हर लिफापे के ऊपर आपको सर्टिफिकेट नंबर लिखने है व किस तरीके से लिखना है वह मैं आपको बता देता हूं मैं अभी वह भी कि आपको adopt का एक्ट बट्रा एक no तो उसको यह नहीं मानेंगे इसलिए अपना सेटिफिकेट जो है उसके एक कलर फोटो को फोटो या एक उसकी फोटो को पी जरूर करा ले या अपने मोबाइल के अंदर एक बढ़िया सी कलर फोटो निकाल के रखें वह उसे के लिए और उसको और इजनल को लिफापे में डा कर पॉइंट नंबर दो में बताए गए एड्रस पर बैज दें इसके अलावा न्यूए सकों से इस बात का भी आग्रे किया जाता है कि वह आगाह किया जाता है कि पी एसल के प्रमान पत्रों की मूल प्रतियां किसी को भी नहीं दें जब तक इस संबंद में समीति के और से स कि अगया जिसमें सब्स 뉴스 पराप्त नहीं हो से जिसमें उन से प्रमान पत्रों की मूल पतियां प्रस्तूत करने को का चाहाएं जैसा कि मैंने उपर पर पहले नमबर पढ़ना तब कि आपसे करता है उसके अलाव किसी से भी नहीं मांगा वह इसाय यह को आध्रूपर उपर मांगते अब बेजह बंजार्वाला को पूरी तरीके से इबंदर यह संबर आध्रूपर आध्र Самениosp šalak तो 10 से 15 जार वालों को ही ये मैसेज मिला है और ये मैसेज हमारी जानकारी से जो हमने सेबी से आप और आपके सामने ये नोटिस देखा है इसके अनुसार जो ये मैसेज आ रहा है ये बिलकुल सही है और आप इसके उपर अपना certificate जो है वो बेज सकते हैं मुझे नहीं लगता है कि इसमें जो लिखा गया ये गलत है तो आप इस पर भेज दें ताइकि जल्दी से जल्दी आपके जो डोकुमेंट्स है वो उनके अनुसार आपका certificate उनसे match करा के वो और तुरंत आपको आपका जो पैसा है वो आपके अकाउंट में जो एप्लिकेशन सम्मिट करी थी उसके अंदर वो पैसे ट्रांसफर कर दें जल्दी से जल्दी पैसे प्राप्त करने के लिए आप जल्दी से जल्दी ही उनको certificate वेजना चालू कर दीजिए तो और अंत में मैं आपको बताना चाहूंगा कि आपको लिखापे के उपर क्या लिखना है और तो इस तरीके से आप लिफापे के उपर लिखके बेजे ताकि कोई गलती ना हो तो लिफापे के उपर आपको लिखना है तू पी ओ बॉक्स नंबर चासट बेलापूर पोस्ट आफिस नवी मुंबई 400614 यह एड्रस दिया गया था रजिस्टर्ड एडी से बेजें इसको गया था सेर्टिफिकेट नंबर यू डबल जीरो सेवन टू एट और आके और अंक हो सकते हैं जो मैंने स्टार लगा है यह आप इस्टार ना लगाए पूरे अंक लिखकर बेजे हैं इसमें आपको यह वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो ज़्यादा सब्सक्राइब करें लाइक करें और अपने दोस्तों को जानकारों को जिनका पी एसीन में इन्वेस्ट किया हुआ है उनको बेजें ताकि उनको भी सुचना मिल जाए तो सब्सक्राइब ज़रूर करें अच्छ नवर्स की आप सभी को बहुत बहुत हार्दिक बदाई हो